भक्त एवं भगवान दोनों के चरण को धोकर पीने का क्या महत्व है? पुराणों में, Bhagwat में, अनेक ग्रंथों में सर्वत्र चरण के चरणोदक को बड़ा महत्व दिया गया है। गौरांग Mahaprabhu ने तो दो दो बार कहा है, भक्त पद धूर आर भक्त पद जल, भक्त भुक्त अवशिष्ट तीन महाबल। यही तीन सेवा हैते कृष्ण प्रेमा है। Shri कृष्ण में प्रेम बढ़ाने के लिए तीन उपाय बताए। भक्त की चरण धूल, भक्त के चरण धोवन जल और भक्त का उच्छिष्ट जूठन भोजन। ये तीन महाबल, ये महाबल है। और तो साधन सब बल है, ये तीन महाबल है। इन तीनों का सेवन करने से कृष्ण प्रेमा है, Shri कृष्ण में प्रेम बढ़ता है। यहां तक बात है भक्त की कि भगवान स्वयं कहते हैं, निरपेक्षम मुनिम शांतम निर्वैरम समदर्शनम अनुव्रजाम्यहम नित्यम पूयेत्यंघ्रिरेणुभिः। जो भगवत प्राप्ति कर चुके ऐसे भक्त के मैं पीछे पीछे चलता हूं, पीछे पीछे। रक्षा करने के लिए नहीं, रक्षा तो मैं अंदर बैठकर करता हूं, पीछे पीछे इसलिए चलता हूं कि अंघ्रि रेणु भी उनके चरण की धूल उड़कर मेरे ऊपर पड़े और पूयेय मैं पवित्र हो जाऊं।
चरण धूल का इतना बड़ा महत्व है कि भगवान अपने आप को कहते हैं, मैं पवित्र हो जाऊं इस एम से भक्त के पीछे पीछे चलता हूं, और योग क्षेम जो वहन करता हूं वो तो भीतर ही बैठ कर करता हूं, उसके लिए बाहर आने की जरूरत नहीं है। तो भगवान की चरण धूलि या भक्त की चरण धूलि दोनों का एक अभिप्राय है, उसमें अंतर नहीं है। भगवान की चरण धूलि भक्त चाहता है, भक्त की चरण धूलि भगवान चाहते हैं। ये इन दोनों में आपस में मिली भगत है। भक्त भगवान की प्रशंसा करता है, भगवान भक्त की प्रशंसा करते हैं। भक्त भगवान की भक्ति करता है, भगवान भक्त की भक्ति करते हैं। इनका अन्योन्य संबंध है। और वास्तव में तो भक्त और भगवान दो नाम हैं। भक्ति भक्त भगवंत गुरु, चतुर नाम बपु एक। एक पर्सनैलिटी के चार नाम हैं, भक्त, भक्ति, भगवान, गुरु। तो ये चार में दो तो एक ही है, भक्त या गुरु। वो तो भक्त ही है, गुरु भी वो हमारा गुरु नहीं है, लेकिन भगवत प्राप्त संत है, तो वो एक ही बात है। तो एक भक्त, एक भक्ति, एक भगवान। भक्त में भक्ति रहती है और भगवान रहते हैं। भक्ति में भक्त रहता है और भगवान रहते हैं, और भगवान में भक्ति रहती है और भक्त रहते हैं। यानी तीनों में तीनों का निवास है, इसलिए तीनों एक हैं। चतुर नाम बपु एक, शरीर एक है, चार नाम है, देखने के अलग अलग हैं। क्योंकि भक्त की परिभाषा ही है कि जिसका प्रत्येक वर्क भगवान करे, भक्त कुछ न करे। कंप्लीट सरेंडर का मतलब कुछ न करना।
भक्त ने सरेंडर कर दिया, मामेकम शरणम ब्रज। अब उसका वर्क भगवान करते हैं। तो फिर शरीर का भेद है, एक भक्त का शरीर है, एक भगवान का शरीर है, और वर्कर एक है, कर्ता एक है, भगवान। इसलिए भक्त और भगवान दोनों की चरण धूलि का इतना अधिक महत्व है कि उसके द्वारा भगवत प्रेम प्रकट होता है। ये रहस्य भगवान और भक्त दोनों ने शास्त्रों में प्रकट किया है। उसके आधार पर जीव आगे बढ़ता है और अपने लक्ष्य को प्राप्त करता है।
Guru Charan Kamal Balihaar गुरु पर तन मन गए वार Guru चरण धूरी सिरधार गुरु महिमा अपरंपार। Guru Charan Kamal Balihaar गुरु पर तन मन धन वार गुरु चरण धूलि सिरधार गुरु महिमा अपरंपार। Guru Charan Kamal Balihaar गुरु पर तन मन गए वार गुरु चरण धूरि सिर धार गुरु महिमा अपरंपार।